है स्वागत है आप सबका मैं विवेक बिंद्रा इंटर्नाशनल मोडिवेशनल स्पीकर लीडर्शिप कंसल्टन बिजनेस कोच अमेजिंग टॉपिक है थोड़ी मैनत में रेगिलर इंकम कैसे जनरेट करें अक्टिव इंकम वर्सेस पैसिव इंकम अक्टिवली काम ना करना प सक उसको पैसा मिलेगा आंत्रपनियोर कुछ ऐसा बिजनस का मेथड डेविलेप कर देता है इंकम आती रहती आती रहती आती रहती है एक लॉयर्ट चारड़ अकाउंटेंट डॉक्टर जितनी देर अपने कस्टेमर से मिलेगा उतना ही कमाएगा डॉक्टर जितनी छुट् उतने दिन पैसा नहीं कमा सकता लेकिन बिजनेसमेन में अंतर ये है वो ऐसा बिजनेस मेथड बनाता है कि वो तो दुबई में बीच पे बैठके लेमुनेट पी रहा है और पीछे इंकम बढ़ रही है बढ़ रही है उसको बोलते है पैसिव इंकम या recurring revenue model जनरेट करना उधारन लीजिए यमना नगर के पास अगर पानी की सुवदा नहीं है लेकिन यमना नदी बह रही है तो एक है घंचाम और एक है शाम घंचाम ने वहां से बाल्टी भर भर के भर भर के रात भर में ड्रम्स इकठे किये लोगों को पानी सप्लाई किया लोगों ने उसको पैसा दिया अब घंचाम जिस जिस रात को बाल्टी से पानी भरता है अगले दिन सुवदे लोगों को पानी दे देता है लोगों की महनत नहीं लगती इसलिए वो उसको पैसा दे देते हैं और घंशाम की कमाई होती है लेकिन दूरी तरफ शाम उसने क्या किया उसने थोड़ी सी ऐसी महनत करी कि एक पाइपलाइन जनरेट कर ली यह अमना नहीं से उसके घर की तरफ अब उसके बाद क्या उसके बाद रोज सुबह नलका खोले पानी भरे और लोग ले जाएं एक बार उसने महनत करी लेकिन अब उसकी पैसिव इंकम जिसको बोलते है रेकरिंग रिविन्यू मॉडल अगर घंशाम बिमार हो गया उस दिन कमाई नहीं होगी लेकिन अगर शाम बिमार हो गया तो वो किसी और को रख सकता है इसको बोलते हैं रेकरिंग रिविन्यू मॉडल हर व्यापार में हो सकता है आपको कुछ देखिए आप में से कहीं लोग नया नया बिजनस शुरू कर रहे हैं जो मेरे वीवर्स यूट्यूब पे मैं आपके कॉमेंट ध्यान से पढ़ता हूँ ना आप लोगों नया बिजनस शुरू किया है काफी लोगों ने कहीं लोगों का बिजनस बड़ा हो गया है दोनों के काम आएंगे मैं आने वाले कुछ ऐसे स्टेप्स आइडियल देने वाला हूँ कि महनत लगेगी कम लेकिन रेकरिंग रेविन्यू इसका में फाउंडेशन है सर्विस प्रोवाइडर और कस्टमर के बीच का कंटिनुटी इन रिलेशन्शिप जो आपको सस्टेनेबल अडवांटेज देता है कॉंपटिटिव अडवांटेज आप भले ही बिल्ड कर लें लेकिन अगर सस्टेनेबल अडवांटेज नहीं हुई रिमेंबर एवरी कॉंपटिटिव अडवांटेज है लिमिटेड लाइफस्पैन एक बार और हर कॉंपटिटिव अडवांटेज का एक लिमिटेड लाइफस्पैन होता है तो मेरा पहला पॉइंट है contract based agreement अपने अपने customer को retain करने के लिए Jio और Aetal भी इसी प्रकार की policies लेकर के आए Jio आपको contract based agreement में one time cost 1500 रुपे के अंदर mobile दे देता है जिसमें 153 रुपे हर महीने वो average revenue per user की तरह आपसे expect करता है तो वो आपको retain करने के लिए phone सस्ता दे दिया यह agreement हो गया अब इससे customer लंबे से में retain हो जाएगा recurring revenue आता रहेगा Aetal ने भी ऐसा किया Aetal अटाइस सो पचास रुपे में दे रहा है और 119 रुपे आपसे हर महीने expect करता है उससे customer retain रहेगा recurring revenue model चलता रहेगा सारी telecom company average revenue per user पे ही टिकी हुई है अगला quick point है क्या आप किसी business में silent business partner बन सकते हैं जैसे रतन टाटा, नरायन, मूर्ती जैसे कहीं बड़े व्यापारी ये लोग भी silent business partners बनते जा रहे हैं रतन टाटा, अभी टाटा संस से active involvement हटाने के बाद अपने पैसों को कहीं जगें invest कर रहे हैं KTM, Ola, Xiaomi, Urban Ladder ये जैसी कुछ कंपनी आएं जैसे रतन टाटा, silent business partner बने हुए अपना पैसा इंवेस्ट करके profitable, transparent, scalable, competent business हो जिनको पैसे की ज़रोत हो आप अपना पैसा इंवेस्ट करके हमाँ silent business partner बन सकते हैं क्या आप अपने business में कुछ subscription अड़ कर सकते हैं India Today का अपने नाम सुनाई होगा one of the largest selling news magazines of our country 16 lakh का उनका reader base है बहुत बड़ा subscription उनने generate कर लिया है इन subscribers की मदद से उनका recurring revenue model आ गया है जिससे उनका retention हो गया है देखिए model समझे acquisition में cost बहुत आती है retention में cost घट जाती है नया customer require करने के लिए आपको prospecting, presenting, follow-up, closure, objection handling बहुत महनत करना पड़ता है आपकी 80% energy और manpower लग जाती है लेकिन एक बार customer आ जाता है retain करने के लिए आपकी 20% manpower की भी अवशक्ता नहीं है इसलिए retention में 20% महनत acquisition में 80% महनत तो acquisition महंगा पड़ता है retention बहुत सस्ता पड़ता ऐसे ही India Today ने subscribers create कर लिए जिससे उनका recurring revenue model हो गया क्या आप भी ढूंड सकते हैं ऐसा कोई model आगला मेरा point आपने जरूर सुना होगा franchisee model आप अपने business का कोई एक ऐसा method या model develop कर रहे हैं जिसमें आप अपने साथ franchisee partner जोड सकते हैं जो आपको royalty दे सकते हैं commission दे सकते हैं profit में हिस्सेदारी भी दे सकते हैं काफी सारे franchisee इंडिया में famous हैं जैसे subways, McDonald's, Domino's, Pizza Hut या Baskin Robbins passive income के लिए एक और उपाय है आप part time business कर सकते हैं LIC agent बनके या कोई एक अच्छा credible MLM को join करके LIC agent एक बार एक policy sell करता है उसके बार लगबग 20 साल तक जब तक आदमी premium देता रहता है लगबग उसको तब तक 10-15% का commission अपने आप मिलता रहता है एक बार policy sell किया recurring revenue model generate हो गया MLM के अंदर भी एक बार आपने high performance team अपनी down line में build कर ली चाहे वो hybrid model हो, binary और generation का fixed combination, mixed combination high performance team आपके लिए साथ-साथ काम करती है एक recurring revenue model generate हो जाता है repurchase से भी होता है और extra भी कहीं प्रकार की income हो जाती है recurring revenue model का एक और popular तरीका rent a property आप एक पच्ची property खरीदें लेकिन ध्यान दीजेगा कई लोग residential flat खरीद के उसको किराय पे दे रहेते हैं नुकसान में रहेंगे rental income commercial property में अमूमन जादा आती है ध्यान दीजेगा calculation आपका positive cash flow होना चाहिए negative नहीं positive cash flow statement का मतलब है एक महिने के अंदर कितना पैसा आपकी जेब से गया और कितना पैसा आपकी जेब में आया अगर आपने property खरीदी उसकी EMI interest या maintenance की cost में ज़्यादा पैसा जा रहा है और rent में कम आ रहा है negative cash flow है अगर EMI interest और maintenance का पैसा कम जादा है और rent जादा आ रहा है इसका मतलब positive cash flow अगर कोई property आपको 12% का ROI दे देती है अमोमन वो positive cash flow की property होगी यह जीवन भर के लिए एक अच्छा recurring revenue model बन जाता है अगला मेरा point है reward points क्या आप अपने business में अपने existing regular frequent customers को कोई reward point दे सकते हैं जिसको रीडीम करने के लिए वापस है जैसा कि city bank करता है जितना card इस्तेमाल करो उतना reward point बढ़ेगा जितना reward point बढ़ेगा उसका redeem करने आने के लिए इच्छा उसकी बढ़ती चले जाएगी star alliance membership Indian airlines का भी है विस्तारा भी अपने साथ ऐसा करता है एक उधारन देते हैं कि दस flight लिया तो दस flight में इतना reward point मिल जाएगा कि 11 या तो business class ले लो economy को upgrade करा लो या economy free ले लो reward point के चकर में loyalty बढ़ जाती है customer की वो customer सोचता है या इतने बल रहे हैं वापस महीं आ जाओं वो भी recurring revenue model यानि कि passive income को contribute कर सकता है अगला मेरा point है membership based business model क्या आप अपने business के अंदर कुछ membership create कर सकते हैं जैसे gym spa saloon cricket club of India यहाँ पे monthly fees एक customer को जाधा पढ़ती है उसके लिए वो annual membership की एक exciting offer दे देते हैं जिसके करन बहुत सारा customer based उनका annual membership पे shift हो जाता है जहां से उनको sustained एक income generate हो जाती है अच्छा B2B model के अंदर corporates को service देते वक्त एक और उपाए है जैसे की commercial cleaning company facility management services and security services यहाँ पे भी आपके corporate accounts मिल जाते हैं आपको कहीं सरकारी कहीं गहर सरकारी और कहीं अच्छे private corporate भी मिल जाते हैं जहाँ annual contract बन जाते हैं आप security guard एक बार sign कर लें आपके 1500-500.500 security guard लग जाते हैं आप facility management service भी societies, group housing, corporates, malls, hospitals इसमें दे सकते हैं यह commercial cleaning company जहाँ पर पूरी बड़ी building को clean करने का आप ठेका ले ले लेते हैं यह सब recurring revenue model के business हैं एक बार बड़ा customer require किया उसको retain करने में अच्छी service देते रहें business बढ़ते जाता है security के अंदर जैसे group for security या green seals security service एसी बहुत सारी companies हैं जो recurring revenue आपको देखना है क्या आप भी कुछ ऐसा कर सकते हैं अगला point software as a service कहीं प्रकार के software's adobe windows license antivirus software एक बार आपने software बनाया शुरू में adobe को बहुत मुश्किल आती थी वह एक software बनाके one time cost पे बेचने की कोशिश करते थे जिसे cost बहुत ज्यादा होने के करन कई बार customer second grade पे shift कर जाता था so adobe shifted their creative suit to cloud-based service cloud subscription service से उनके annual income में बहुत बड़ा jump हुआ चूकि यहां पे छोटा monthly amount था जिसमें कई छोटे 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 बिजनस को भी acquire कर गए छोटे बिजनस उनको इसलिए जॉइन कर गए चूकि monthly छोटा amount देना उनके लिए असान हो गया था इससे उनका recurring revenue model generate हो गया और छोटा छोटा amount करके नया market बहुत बड़ा acquire कर गए जैसे कि anti-virus software एक बार आपने खरीद लिया हर साल उसको renew कराना ही पड़ेगा कहीं बार आप मेंसे कहीं लोग सोच्थे यह मेरे business में कैसे apply होगा मेरे business में कैसे अरे हर एक के business में apply हो सकता है गोलगप्पे वाले ने गुजरात के अंदर इस model को apply कर दिया रोज गोलगप्पा खाओ तो 100 रुपया जितना मरजी खाओ हर पूरे महीने का subscription ले जाओ 1000 रुपय में रोज आओ जितना मरजी गोलगप्पा खाओ उसके business के अंदर एक बहुत बड़ा जे कर्व कमान क्या मिला उटको जे कर बहुत बड़ा ग्रोथ मिलता है इसी model को कहते है recurring revenue model creatively आपको सोचना पड़ेगा जब गोलगप्पे वाला recurring revenue model generate कर सकता है तो आप क्यों नहीं कर सकते हैं समझ में नहीं आ रहा कैसे करना है आईए leadership funnel के program में डेली भी हो रहा है Mumbai भी हो रहा है कहीं लोग expansion में बहुत जल्दी कर देते हैं और अपने business को existing संभाल नहीं पाते हैं आगे दोड़ पीछे छोड़ आगे दोड़ पीछे छोड़ मैंने कहीं लोग देखे जो retain नहीं कर पाए recurring revenue model और passive income को ऐसे videos मैं इसलिए बना रहा हूँ क्या कि छोटे छोट question है आपको क्या लगता है हमारे देश के व्यापारी क्या गलती कर रहे हैं one more time come on आपको क्या लगता है हमारे देश के व्यापारी क्या गलती कर रहे हैं खुल के लिखिए एक दूसरे के comment को पढ़के सीखेंगे समझेंगे मैं सबके comment पढ़ने आऊँगा और आप भी एक द आपको उसका बहुत फाइदा होगा वरक्शॉप के दौरान भी लोग मुझसे सेकड़ो प्रशन करते हैं और पूरा इंगेजमेंट मॉडल हम बिल्ड करते हैं जब आप आके मुझसे मिलते हैं जो जो प्रशन हों आपके आके मुझसे पूछिएगा लाइव अगर उत्तर नहीं दे सेका तो मुझे ट्रेनर रहने का अधिकार नहीं है और आज मेरा आपसे रिक्वेस्ट है आपने हो सकता है सब्सक्राइब भी कर लिया हो घंटी भी बजा दी हो लेकिन अपने तीन चार दोस्तों को कम से कम मदद करें कि वो भी बेल आइकॉन को हिट करें और वहां तक ये नोटिफिकेशन जा सके अगर वीडियो से मदद होती हो हर बार मेरी रिक्वेस्ट किये बिना लाइक जरू कर दिया करिये ऐसे वीडियो देखने का आपको बहुत धन्यवाद